Suramere majjapammadatthāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthāna veramaṇī sikkhā.
मान्यवर साहब Kanshiram एक ऐसा नाम है जिसको भारत के अंदर बच्चा बच्चा जानता है, चाहे वो किसी भी तरह का, किसी भी मजहब का, किसी भी रिलीजन का या किसी भी वर्ग का, किसी भी सेक्शन का बच्चा हो, सभी लोग जानते हैं। मान्यवर साहब Kanshiram ने डॉक्टर बाबा साहब Ambedkar और जो बुद्ध की फ़िलॉसफी है उसको ज़मीन पे उतारा और गांव-गांव तक, बच्चे-बच्चे तक पहुंचाया। ये बड़ा काम उन्होंने किया। बहुत सारे लोगों को इस बात पे ऐतराज़ रहता है, Kanshiram यानी कि इसमें भी राम लगा हुआ है। हालांकि साहब Kanshiram ने कभी राम नाम को लेकर कोई स्टेटमेंट कभी दी नहीं है। फिर भी कुछ लोग कहते हैं कि ये जो नाम है ये ऐतिहासिक नहीं है, ये इमेजनरी है, काल्पनिक है, कथा का नाम है और ये साहब Kanshiram पर सूट नहीं करता, जचता नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में भी इस बाबत जजमेंट आई हुई है कि जो राम की कथा है, जो कहानी है, वो इमेजनरी है। दरअसल यहाँ हम पाली में बताएंगे कि मान्यवर साहब Kanshiram का जो नाम है उसका मीनिंग या अर्थ या मतलब क्या है, क्योंकि जो मान्यवर है, मान्यवर का मतलब होता है सम्मानवर, यानी सम्मान वर माने होता है पाली में श्रेष्ठ, और सम्मान माने मान माने जिसको आप मानते हैं, जिसकी आप अच्छी तरह से रेस्पेक्ट करते हैं। तो मान्यवर का मतलब हो गया कि जिस व्यक्ति को आप सबसे ज़्यादा मानते हैं उसको मान्यवर बोलते हैं, यानी सम्मानित करते हैं। और जो काशी शब्द है इसमें, ये दरअसल बहुत पुराना काशी है। काशी का मतलब यहाँ जो होता है वो होता है जो सोलह महाजनपद हैं बुद्ध के समय में, उनमें एक बहुत बड़ा जनपद यानी स्टेट होता था काशी, और उसकी राजधानी होती थी बनारस, वाराणसी या सारनाथ। जो सारनाथ है, सारनाथ सब जानते हैं, भगवान बुद्ध ने वहाँ सबसे पहले धम्म स्थापित करके पांच अपने साथियों को धम्म दिया और उनको भिक्खु बनाया। वहीं पर साठ लोगों को और भी उन्होंने दीक्षा दी और पवज्जा दी, और वहाँ से सबसे पहला संघ बना और मूवमेंट हुई। इसको धम्मचक्र प्रवर्तन के नाम से पूरी दुनिया में जाना जाता है। दरअसल जो बनारस है या वाराणसी है या जो सारनाथ है वो इसीलिए प्रमुख है, इसीलिए फेमस है। और जो आपके हाथ में भारतीय करेंसी या नोट होते हैं उसमें जो ashok का चिन्ह बना होता है, जो राज मुद्रा है, जो राज चिन्ह है, जो ashok की लाट है, जो जिसमें चार शेर हैं, वो भी सारनाथ की खुदाई में ही वहाँ के स्तूप से मिला था। और सारनाथ में ही एक बुद्ध की बहुत अच्छी जो आइडॉल है या स्टैचू है वो वहाँ पर मिली थी। तो काशी जो शब्द है बहुत प्रमुख है। बाद में इसको संस्कारित करके काशी से काशी कर दिया, क्योंकि शय तो पाली में होता नहीं, तो काशी कर दिया।
अब इसके अंदर जो आता है काशी राम यानी काशी राम, तो राम शब्द भारत में जो चलता है वो एक तो कथा के अनुसार चलता है जिसमें एक पात्र है, और दूसरा जो चलता है पाली के हिसाब से वो चलता है गुणवाचक, यानी कि पाली के अंदर जो राम शब्द है वो गुणवाचक है। एक धम्मपद की कथा है जिसमें रमण करने के लिए कहा गया है। दरअसल जो रमण करते हैं, जो किसी आराम में, आराम यानी बाग और बगीचे जिसमें हम हैं, वाटिका या वाड़ी, उसके अंदर जो लोग ध्यान साधना और meditation करते हैं, तप करते हैं, उस तप करने वाले को राम बोलते हैं। जैसे गाड़ी चलाने वाले को ड्राइवर बोलते हैं, जो टिकट काटता है उसको कंडक्टर बोलते हैं, जो खाना बनाता है उसको रसोईया बोलते हैं या शेफ बोलते हैं, या जो कंप्यूटर चलाता है उसे कंप्यूटर ऑपरेटर बोलते हैं। वैसे ही जो व्यक्ति साधना करता है, meditation करता है, उसको राम बोलते हैं पाली भाषा के अंदर। तो ये राम शब्द पाली के अंदर गुणवाचक होता है, यानी ये करेक्टर होता है। आप भी राम बन सकते हैं अगर आप रमण करेंगे। अगर आप रमणीय स्थान में जाके, यानी कि जहाँ साधना का स्थान होगा वहाँ जाके अगर आप meditation करेंगे तो आपको राम कहा जा सकता है। बहुत सारे राम बिहार के अंदर हुए हैं, राम हरि राम, बिहारी राम, साधु राम, बहुत सारे राम आगे पीछे चलते हैं। ये वहीं से कल्चर है, गुणवाचक है। और इसके अंदर जो साहेब शब्द है वो साहेब लिया गया है अरब से। अरब में जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो परिवार के लोग थे उनको साहब करके बोला जाता था, साहिब करके बोला जाता था, साहिबा करके बोला जाता था। तो वहाँ से एक सम्मानजनक साहिब लगाते हैं कि ये साहिब हैं और ये साहब हैं, क्योंकि इन्होंने मोहम्मद साहब के साथ काम किया है और देखा है। तो उसी के एक मान्यता स्वरूप, एक अपनी बहुत ज़्यादा कृतज्ञता या कृतज्ञता, ग्रेटिट्यूड प्रकट करने के लिए साहिब भी शब्द लगाया गया है। तो ये सारा का नाम, यानी कि सारा का सारा जो मान्यवर साहब Kanshiram जो नाम है, ये एक बुद्ध की परंपरा और बुद्ध की फिलॉसफी के अनुसार बहुत पॉजिटिव नाम है। इसमें कोई भी संशय या कोई भी शक नहीं है।
तो इस प्रकार Kanshiram जी का मतलब हुआ जो काशी के अंदर रमण करते हैं, अभ्यास करते हैं, साधना करते हैं, vipassana करते हैं, तप करते हैं, meditation करते हैं। यानी कि जो काशी के अंदर रमेगा उसको काशी राम बोला जाता है। बड़ा ही सुंदर नाम है, भगवान बुद्ध के समय का नाम है, क्योंकि बिहार में तो इतने लोग रमते थे कि वहाँ नाम के आगे पीछे राम ही राम लगता था। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं
और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.